नमस्कार दोस्तों, राइजिंग इंडिया न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप आगे देख सकते हो कि कैसे पाकिस्तानी मीडिया रो रहा है और कह रहा है कि Imran Khan Jate जाते पूरे पाकिस्तान को भिखारी बनाया गया और पूरा का पूरा मुल्क दिवालिया होने के कगार पर खड़ा है। पाकिस्तानी मीडिया का ये भी कहना है कि इमरान खान के दौर में पूरा का पूरा जुडिशियल सिस्टम कोलैप्स कर गया और पाकिस्तान में अभी कोई भी चीज़ अकॉर्डिंग टू द लॉ नहीं चल रही है। पाकिस्तानी मीडिया का ये भी कहना है कि इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट में एनआरओ के लिए एप्लीकेशन दिया है, जहां पर वो देश छोड़कर भाग सके, जहां पे उनके सभी काले कारनामे पब्लिक के सामने ना आ पाए और उन्हें कोई भी सज़ा नहीं मिल पाए। तो क्या इमरान खान देश छोड़कर भाग जाएंगे या उन्हें अपने कर्मों की सज़ा मिलेगी? वीडियो बहुत ही अच्छी बनी है, ऐसी वीडियो को अंतिम तक देखते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और आपकी राय लेना बिल्कुल भी ना भूले कमेंट बॉक्स में। धन्यवाद।
था जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया, वो खबर जिसका सुबह से सबको इंतज़ार था, बिलाखिर वो खबर आ चुकी। इमरान खान साबिक हैंडसम, साबिक सादिक और अमीन, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहलाएंगे। आज अब इस वक्त के जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, इस एक मुल्क पर इमरान खान की हुकूमत का ख़ात्मा हो चुका है। वो एक आदमी जो अपने आप को पाकिस्तान से ज़्यादा अहम समझता था, वो एक आदमी जो समझता था कि वो पाकिस्तान का नहीं मिल्लत इस्लामिया का लीडर है, वो एक आदमी जो अपने आप को यूसुफ कन्नान समझता था, वो एक आदमी जो अपने आप को सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी और टीपू सुल्तान से ज़्यादा अहम ख्याल करता था, वो एक आदमी जो अपने आप को कायदे आज़म का चाचा मामा बताता था, वो एक आदमी जो अपने आप को अल्लामा इकबाल का रिश्तेदार बताता था, वो एक आदमी जो अपने आप को न जाने क्या क्या कुछ समझता था। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है कि जब आज इस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो वो खुदसर, अनापरस्त, मुतलिकुल अनान और न जाने क्या क्या कुछ मैं इसकी शान में कह सकता हूँ, लेकिन वो एक हाकिम अब इस वक्त मुझ पर, आप पर, हम पर मुसल्लत नहीं है। मैं जुज़वी तौर पर बहैसियत एक पाकिस्तानी खुश हूँ, जुज़वी तौर पर। इस एक आदमी ने मुल्क को जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा बनाने की तमाम तर कोशिशें की। इस एक आदमी ने जाते जाते अवाम पाकिस्तान को न जाने कितनी मर्तबा आवाज़ें दी। इस एक आदमी ने न जाने कितनी मर्तबा बहैसियत वज़ीर आज़म अवाम पाकिस्तान को सिविल नाफरमानी तक की कॉल दी। इस एक आदमी ने अवाम पाकिस्तान को सड़कों पर उतर आने का मशवरा दिया, लेकिन ये इसकी खुशफहमी थी, ये इसकी खुशफहमी थी। इसको लगता था कि ये इतना बड़ा हैंडसम है, ये इतना बड़ा सादिक और अमीन है, ये इतना बड़ा डिग्निफाइड किस्म का लीडर बन चुका है कि जिसके लिए तुर्की के तैयब अर्दगान की तरह लोग सड़कों पे आ जाएंगे। इसे एक आदमी को, इसे खुदसर अनापरस्त इंसान को, इस एक अहमक शख्स को यह नहीं पता था कि तुर्की का सदर और तैयब अर्दगान बनना इमरान खान के, पाकिस्तान के इमरान खान के बस की बात नहीं है। उसके लिए आपको बड़ा तक्कड़ करना पड़ता है, बड़ा कैरेक्टर का मुजाहरा करना पड़ता है जो तैयब अर्दगान ने किया, तब जाकर के कहीं आईफोन से सिर्फ एक ऐप का इस्तेमाल करके आप मुल्क भर के लोगों को सड़कों पे उतार देते हैं, अफवाज तुर्की से को पिटवाते हैं, उनकी ऐसी तैसी करवाते हैं, जमहूरियत को बहाल करते हैं और उसके बाद और ज्यादा पावर में आते हैं। आपको लगता है कि आप में उसका दस फीसद भी कुछ था? आप गैरत ब्रिगेड चला रहे थे, आप चाचे और मामे बने हुए थे गैरत के। मैंने तीन सवाल पूछे थे, आज तक किसी गैरत के होलसेलर ने उसका जवाब नहीं दिया। नंबर वन, इमरान अहमद खान नियाजी अगर इतना बड़ा हैंडसम और सादिक और अमीन था, अगर इतना ही गैरतमंद था, तो उसने आफिया सिद्दीकी को वतन वापस लाने की कोई कोशिश चार साल में क्यों नहीं की? नंबर टू, इमरान खान अगर इतना बड़ा गैरत का होलसेलर था, गैरत का पुजारी था, इतना बड़ा सलाहुद्दीन अयूबी से दौर का था, तो इमरान खान ने तुर्की की उस समिट, मलेशिया समिट, सॉरी तुर्की की समिट कह रहा हूं, मलेशिया समिट में जाने से क्यों इनकार कर दिया? शाह सलमान की डांट खाने के बाद इमरान खान ने मलेशिया समिट में जाने से क्यों इनकार कर दिया? वो जो एक नया ब्लॉक तुर्की, पाकिस्तान और मलेशिया पर मबनी बनने वाला था, इमरान खान की गैरत कहां मर गई थी उसको कॉल ऑफ करते हुए? और तीसरा और अहम तरीन मुद्दा, इमरान खान ने फ्रांस के सफीर को एक्सपेल करने के मामले पे वो जो ऑन एयर होकर के लोगों से लंतरानियां की थी कि इस तरह से हम लोगों को मुल्क से नहीं निकाल सकते, सिफारती कुछ आदाब होते हैं, फलाना होता है, ठिकाना होता है, तो उस वक्त इमरान खान की गैरत कहां मर गई थी? उस वक्त इमरान खान की गैरत कहां मर गई थी? ये इस्लामोफोबिया का चूरन लेके, ये गैरत ब्रिगेड चला करके इमरान खान, आज इमरान खान को ये जरूर पता चल गया होगा।
जा रहा है, जो पूरी दुनिया में ये तमाशा देखा जा रहा है। एक मदारी है जो कि डुगडुगी के उसके ऊपर जो है तिगनी का नाच लोग नाच रहे हैं उसकी डुगडुगी पे, एक ऐसा शो चल रहा है। तो बंदर के इस तमाशे को पूरी दुनिया देख रही है कि ये क्या हो रहा है। मैं किसी को ये नहीं कह रही, मैं ये कह रही हूँ देखिए जब भी कोई ऐसा सीन होता है, ये जो मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किए किसी को मैंने कहा नहीं, बल्कि मैं ये बोल रही हूँ कि एक तमाशे की सूरत हाल हो चुकी है ना कि वज़ीर आज़म इस बात को मानने को तैयार नहीं है और उनकी मेजोरिटी ख़त्म हो चुकी है, उनकी अक्सरियत ख़त्म हो चुकी है। लेकिन सुबह से लेकर शाम तक, रात हो गई, अब आधी रात बारह बजे तक का टाइम है नेशनल असम्बली के पास, उसके बाद तो ख़त्म हो जाएगा टाइम, फिर आज नहीं होगा और फिर कल संडे है। मैं आपको एक और बात ये बताऊं कि जो मरियम नवाज़ हैं उन्होंने डिमांड की है, मरियम नवाज़ ने डिमांड ये की है कि वज़ीर आज़म इमरान खान को गिरफ़्तार किया जाए। उन्होंने कहा कि इमरान खान को गिरफ़्तार किया जाए क्योंकि ये ज़हनी मरीज़ हैं और इस खौफ में मुब्तला दिमागी मरीज़ को हाथ में माचिस है जिससे ये हर तरफ आग लगाना चाहता है। और उन्होंने कहा कि इससे पहले कि इससे ये हर तरफ आग लगाना चाहता है और उन्होंने कहा कि इससे पहले कि ये कोई नुकसान कर दे इसको गिरफ़्तार कर लिया जाए और 22 करोड़ की किस्मत ऐसे ही जानी शख्स के हाथ में नहीं दी जा सकती। अब वज़ीर आज़म इमरान खान अपने आप को उस पॉइंट पर ले आए हैं ना, जो मैं कहती हूँ कि वो उस सिचुएशन में उस पॉइंट पर ले आते हैं जहाँ पे उनको सेफ़ एग्ज़िट चाहिए होता है। तो ख़बर ये है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने सेफ़ एग्ज़िट मांग लिया, यानी उन्होंने एन आर ओ मांग लिया है। ये खबर रिवील की है सीनियर जर्नलिस्ट हामिद मीर ने, जो कि जियो की ट्रांसमिशन में बैठकर उन्होंने ये बताया है कि उनके ज़रा ये बता रहे हैं कि इमरान खान ने एन आर ओ मांग लिया। इमरान खान वो प्राइम मिनिस्टर हैं जो कहते थे कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून इनको मैं एन आर ओ नहीं दूंगा। हर जलसे में उनकी जो रट होती थी उसमें से एक उनका फेवरेट जुमला जो होता था वो ये होता था, मैं इन्हें एन आर ओ नहीं दूंगा, तुम लोग भूल जाओ मैं तुम लोगों को एन आर ओ नहीं दूंगा। अगर ये खबर सच है, क्योंकि ये पब्लिश हो रही है और क्रेडिबल जर्नलिस्ट इसके मुतालिक बात कर रहे हैं, तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो दूसरों को नहीं देना चाहते थे वो उन्होंने ख़ुद मांग लिया N R O. N R O में तफसीलात ये हैं कि वज़ीर आज़म ने ये कहा है कि वो उस सूरत में रिज़ाइन देंगे या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करवा देंगे, जो भी करेंगे वो उस सूरत में करेंगे कि उनके ऊपर से तमाम केसेस ख़त्म कर दिए जाएंगे। उन्होंने जो आइन तोड़ा है, जो कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन की है, उन्होंने जो तौहीन अदालत की है, आज पूरा दिन जो इमरान खान और उनके एडवाइज़र्स और मिनिस्टर्स तौहीन अदालत करते रहे हैं, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था उनमें से कुछ नहीं करवाया गया। सुबह से ही जो है स्टार्ट हो गया था तौहीन अदालत होना, कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट, इसके ऊपर उनको सज़ा ना दी जाए, ये वाले केसेस उनके ऊपर ना चलाए जाएं। और सिर्फ यही केसेस नहीं बल्कि उनके चार साल दौरे हुकूमत में अगर कोई करप्शन के केस निकाले जा रहे हैं तो वो भी ना निकाले जाएं, और नैब के केसेस जो उनके ख़िलाफ़ बनाए जा रहे हैं या हैं ऑलरेडी मौजूद, वो उनको भी ख़त्म किया जाए। फिर उनको जो है वो ये एन आर ओ दिया जाए। तो फिर वो ये जो उन्होंने एक मुहासरा किया हुआ है, ये क्या कहना चाहिए कि वो बैठे हुए हैं वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर हाउस में और असम्बली में जो कुछ हो रहा है वो हम देख रहे हैं, यानी वो पूरा रेड जोन एरिया इस वक्त कितना सेंसिटिव एक बना हुआ है। कुछ लोग जो हैं वो ये भी खबरें निकाल रहे थे कि जनाब वो जो ट्रिपल वन ब्रिगेड जो है वो आ गई है कहीं पर और उसकी गाड़ियाँ नज़र आई हैं, उसने जो प्राइम मिनिस्टर हाउस का जो कंट्रोल संभाल लिया है। तो ये खबर जो है ये मुझे कोई इतनी ऑथेंटिक नहीं लग रही है, मुझे ये फेक लग रही है। इसकी वजह यह है कि इस तरह की ऐसी सिचुएशन में जब क्रूशल पॉइंट होता है तो बहुत सारी ऐसी खबरें निकलती हैं, लेकिन ऐसी कोई खबर आएगी, मेरे सामने भी आ रही थी, कुछ जगहों पर ये चल रहा है, कुछ जगहों पर ये कहा जा रहा है, लेकिन वो कोई इतने ऑथेंटिक सोर्सेज नहीं है। जिस तरह जिस तरह देखिए मैंने आपको बताया एन आर ओ की बात, क्योंकि वो हामिद मीर ने कही, वो जियो में छप रही है। एजाज़ सैयद ने भी ये खबर दी, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। एजाज़ सैयद ने ये कहा है कि शेख रशीद ने अपने लिए सिक्योरिटी मांग ली है। इसका मतलब हुआ कि शेख रशीद ने भी एन आर ओ मांग ली है। तो कहाँ पर पहुँची है हुकूमत? वज़ीर आज़म इमरान खान इतने बड़े आदर्शवादी वो कहाँ पर पहुँचे हैं कि वो एन आर ओ की भीख मांग रहे हैं? किससे मांग रहे हैं? जिनको वो कह रहे थे कि आप न्यूट्रल ना होइए, और किससे मांगेंगे? अपोजिशन से कहेंगे। अपोजिशन और उसके तो ये हालात होते ही ना।